नमस्कार दोस्तों, C S C V L help में आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में बात करने वाला हूं, मैं बताने वाला हूं आपको एक नए पोर्टल के बारे में जिसका नाम है इन्फोटेक पे। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे क्या है ये पोर्टल, कितनी लगेगी इसकी कॉस्टिंग, कैसा दिखता है इसका डैशबोर्ड, कौन कौन सी इसमें सर्विसेज और कितना मिलेगा कमीशन, सारी चीज़ें एक एक करके इन डिटेल्स में। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं और जान लेते हैं कुछ खास फीचर्स की इसकी, जो कि मिलने वाला है आपको इस पोर्टल में। इसमें इंस्टेंट आईडी एक्टिवेशन है, मतलब जैसे ही आप अपना डॉक्यूमेंटेशन करेंगे आपकी आईडी तुरंत चालू हो जाएगी, आपको वेट नहीं करना है। साथ ही साथ है इंस्टेंट मूव टू बैंक है, अगर आपके पोर्टल में कुछ बैलेंस है उसे आप अकाउंट में लेना चाहते हैं तो यहाँ पे मूव टू बैंक करके आप वो अमाउंट को अपने अकाउंट में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। साथ ही साथ है ऑनलाइन बैलेंस लोड है, जहाँ पे कोई चार्ज नहीं लगेगा और आप अपने एटीएम कार्ड, नेट बैंकिंग या फिर डेबिट कार्ड के माध्यम से, क्रेडिट कार्ड के माध्यम से आप पोर्टल में बैलेंस ऐड कर सकते हैं। और भी बहुत कुछ है, जैसे इसमें आ, मोबाइल ऐप भी अवेलेबल है, तो आप लैपटॉप, मोबाइल और कंप्यूटर सब में काम कर सकते हैं। साथ ही साथ आपको इसमें एमीडेक्स का सपोर्ट मिलेगा और आपका बीसी सर्टिफिकेट, आईडी कार्ड वगैरह भी इसमें अवेलेबल है। ठीक है, सर्विसेज की हम बात करें तो यहाँ पे बहुत सारी सर्विसेज हैं, जैसे कि account opening, cash deposit and withdrawal, mobile and DTH recharge, AEPS, BBPS, DMT, mini ATM, mini statement, Aadhaar pay, utility bill payment, EMI collection, insurance, tours and travels, PAN card, electricity bill payment, gas booking, credit card and prepaid bill payment और भी बहुत कुछ। और यहाँ पे एक खास फीचर है इनका zero balance digital bank account, जहाँ पे आप ज़ीरो बैलेंस का डिजिटल बैंक अकाउंट ओपन करेंगे, वो भी डिफरेंट डिफरेंट बैंक का, और जहाँ पे आपको एज ए रिटेलर कमीशन भी मिलेगा। साथ ही साथ अगर आप डिस्ट्रीब्यूटर या सुपर डिस्ट्रीब्यूटर है तो वहाँ पे भी आपको एक कमीशन मिलेगा। और यहाँ पे है लोन रिटेलर के लिए। अगर आप इसके रिटेलर हैं, इन्फोपेटे इन्फोटेक पे के रिटेलर हैं और आपके पोर्टल का टर्नओवर अच्छा है, ट्रांजैक्शन अच्छा करते हैं, तो आपको यहाँ पे डेढ़ लाख तक का भी लोन भी मिल सकता है, जहाँ पे आप एक सौ अस्सी दिन में ये लोन जो है आप रीपेमेंट करेंगे कंपनी को वापस से। और क्या इसमें सैलरी है और एक फिक्स टारगेट दिया हुआ है, उस टारगेट को फुलफिल करने के बाद आपको सैलरी मिलेगी। जैसे रिटेलर को अगर पाँच लाख तक टर्नओवर करता है तो उसे पाँच सौ रुपये की सैलरी है, दस लाख तक टर्नओवर पे हज़ार रुपये तक की सैलरी है, पंद्रह लाख के टर्नओवर पे डेढ़ हज़ार की सैलरी है, बीस लाख के टर्नओवर पे दो हज़ार की सैलरी है और तीस लाख के टर्नओवर पे तीन हज़ार की सैलरी है। ऐसे ही सैलरी स्ट्रक्चर सुपर डिस्ट्रीब्यूटर और मास्टर डिस्ट्रीब्यूटर दोनों के लिए एप्लीकेबल है। वो एक फिक्स टारगेट को फुलफिल करेंगे, उसके बाद वो जिस स्लैब में पड़ता है उस स्लैब का उनको सैलरी मिलेगा। और मंथली सैलरी जो है tenth of next month credit हो जाएगी, यानी जनवरी महीने में आपने जो भी टारगेट फुलफिल किया हुआ है उसकी सैलरी फरवरी टेंथ तक आपके अकाउंट में चली आएगी। एपीएस कमीशन की हम यहाँ बात कर ले तो यहाँ पे रिटेलर के लिए हाईएस्ट कमीशन है दस रुपये पचास पैसे, डिस्ट्रीब्यूटर के लिए ग्यारह रुपये और सुपर डिस्ट्रीब्यूटर के लिए ग्यारह रुपये पचास पैसे, जो कि ट्रांजैक्शन अमाउंट के ऊपर स्लैब वाइज है, जो आपको स्क्रीन पे दिख रहा है। माइक्रो एटीएम की हम बात करें तो यहाँ पे पाँच सौ से तीन हज़ार रुपये तक चौबीस पैसे कमीशन है, point two four percent commission है रिटेलर के लिए, और तीन हज़ार से दस हज़ार तक के लिए आठ रुपये कमीशन है रिटेलर के लिए। सुपर डिस्ट्रीब्यूटर और डिस्ट्रीब्यूटर का कमीशन आपको अलग से इस पर मिल जाएगा। मनी ट्रांसफ़र के हम चार्ज की बात करें तो यहाँ पे दस रुपये से हज़ार रुपये तक आठ रुपये कमीशन है, हज़ार से दो हज़ार रुपये तक दस रुपये है, दो हज़ार से तीन हज़ार रुपये तक बारह रुपये है, तीन हज़ार से चार हज़ार रुपये तक चौदह रुपये है, चार हज़ार से पाँच हज़ार रुपये तक पंद्रह रुपये रिटेल का कमीशन है। इसके ऊपर डिस्ट्रीब्यूटर और सुपर डिस्ट्रीब्यूटर कमीशन अलग से आता है। पैन कार्ड की हम बात करें तो यहाँ पे दो ऑप्शन अवेलेबल है, एक चाहे तो आप यूटीआई से कर सकते हैं, दूसरा एनएसडीएल से कर सकते हैं। यूटीआई से अगर पैन कार्ड का एप्लीकेशन करें तो उसके लिए रिटेलर को कॉस्टिंग लगेगी नाइन्टी एट रुपीज़ और एनएसडीएल के लिए एक सौ पाँच रुपये, ठीक है। डिस्ट्रीब्यूटर और सुपर डिस्ट्रीब्यूटर को इसके ऊपर अलग से मार्जिन है। प्रीपेड कार्ड की हम बात करें तो प्रीपेड कार्ड में अगर आप लोन लेते हैं, जो भी अमाउंट का सॉरी लोड लेते हैं तो यहाँ पर रिटेलर को पॉइंट फोर फाइव परसेंट का कमीशन आता है, डिस्ट्रीब्यूटर को पॉइंट फाइव जीरो परसेंट का, सुपर डिस्ट्रीब्यूटर को ज़ीरो पॉइंट फाइव टू परसेंट का कमीशन आता है। रिचार्ज की कमीशन की हम बात करें तो यहाँ पे हाईएस्ट रिचार्ज है पाँच रुपये पचास पैसे retail five point five percent retailer के लिए, डिस्ट्रीब्यूटर के लिए हाईएस्ट है सिक्स परसेंट और सुपर डिस्ट्रीब्यूटर के लिए हाईएस्ट है सिक्स पॉइंट फाइव परसेंट। तो अब चलिए हम चलते हैं सीधे इनके डैशबोर्ड पे। डैशबोर्ड पे जाने के लिए आपको सबसे पहले एक वेबसाइट ओपन करना है जिसका ना लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, इन्फोटेक डॉट पे डॉट कॉम, ठीक है। तो कुछ ऐसा दिखेगा इनका वेबसाइट। लॉगिन करने के लिए आपको सिंपल इस लॉगिन बटन पर क्लिक करना है, फिर आपको आईडी पासवर्ड देके लॉगिन कर जाना है। जैसे ही आप लॉगिन कर जाएंगे कुछ ऐसा दिखेगा आपको डैशबोर्ड। यहाँ पे ऊपर आपको स्नैप मिल जाएंगी बैलेंस का, परचेस का, सेल्स का और प्रॉफिट का। साथ ही साथ इसे स्क्रॉल करके थोड़ा सा आप नीचे ले जाएंगे तो यहाँ पे 50 से ज़्यादा सर्विस की लिस्ट यहाँ पे अवेलेबल है, एक एक करके आपको मिल जाएगी। जिस सर्विस का आप लाभ लेना चाहे, काम करना चाहे, इस पर क्लिक करके डायरेक्टली उसका काम कर सकते हैं। नीचे आपको ट्रांजेक्शन की सारी डिटेल्स यहाँ पे मिल जाएगी, कौन से रिचार्ज का समरी क्या है, एईपीएस की समरी क्या है, डीएमटी की सर्विस क्या है, कौन सा ट्रांजेक्शन आपका फेल हुआ, कौन सा सक्सेस हुआ, सारा, ठीक है। वहीं यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड में एक एक करके सर्विस के मेनू आपको मिल जाएगी। सबसे पहले रिचार्ज एंड बिल पेमेंट का, यहाँ पे रिचार्ज और बिल पेमेंट से रिलेटेड सारी सर्विस अवेलेबल है। उसके नीचे है मनी ट्रांसफ़र का, जहाँ पे डोमेस्टिक मनी ट्रांसफ़र के माध्यम से आप मनी ट्रांसफ़र कर सकते हैं। उसके नीचे मिल जाएगा ईपीएस का। फिर है कमीशन स्लैब, उसके नीचे है वैलेट सिस्टम, जहाँ पे आप वैलेट में मनी लो, लोड करेंगे या फिर रिफंड रिक्वेस्ट करेंगे, फंड रिक्वेस्ट करेंगे सॉरी। और उसके नीचे मिल जाएगा रिपोर्ट का ऑप्शन। यहाँ पे एक लंबा चौड़ा रिपोर्ट का ऑप्शन, वैलेट में बैलेंस कितना है, वैलेट का ट्रांजेक्शन क्या हुआ, रिचार्ज का क्या कमीशन है, डिस्प्यूट कोई है कि नहीं, कमीशन लिस्ट वगैरह। अगर कोई सपोर्ट, कोई दिक्कत आ रहा है, कोई प्रॉब्लम आ रही है आपको, तो आप सपोर्ट में यहाँ से टिकट बना सकते हैं, फिर कंपनी की तरफ से उस इशू का सॉल्व कर दिया जाएगा। तो ओवरऑल यही है इनका डैशबोर्ड। वापस चलते हैं और आईडी कैसे लेना है, आईडी लेने के लिए कुछ डॉक्यूमेंट की आपको आवश्यकता पड़ेगी, जैसे email ID, mobile number, ID proof, Aadhaar card, PAN card, bank account और पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ। इन सबको आपको रेडी करके रखना पड़ेगा, इन सबको प्रोवाइड करना पड़ेगा। जैसे ही आप प्रोवाइड करेंगे वैसे ही आपकी आईडी जो है क्रिएट हो जाएगी इंस्टेंट, ठीक है। कॉस्टिंग की हम यहाँ बात करें तो यहाँ पे रिटेलर की आईडी की कॉस्टिंग है पचास रुपये, जो कि एक प्रमोशनल ऑफर चल रहा है, लिमिटेड टाइम ऑफर है, लिमिटेड पीरियड ऑफर है। यहाँ पे रिटेलर आईडी आपको एकदम से फ्री में मिलेगा, मतलब रिटेलर आईडी के लिए आपको एक पैसा भी नहीं देना है। और डिस्ट्रीब्यूटर की हम बात करें तो यहाँ पे कॉस्टिंग है टू डबल नाइन यानी दो सौ निन्यानवे रुपये, और सुपर डिस्ट्रीब्यूटर की हम यहाँ बात करें तो फोर डबल नाइन यानी चार सौ निन्यानवे रुपये इनकी कॉस्टिंग है। लेना कैसे है उसके लिए कॉन्टैक्ट डिटेल्स आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, इन नंबर पे आप बात कर ले। जो भी आपको कुछ ज़्यादा जानकारी चाहिए, जो कुछ पूछना चाहते हैं, कुछ समझना चाहते हैं तो आप पूछ सकते हैं, समझ सकते हैं, फिर आपको जमता है तो आप ये पोर्टल ले सकते हैं। और मैंने डिस्ट्रीब्यूटर के चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल कर रखा है, तो वहाँ से आप इस, इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले, उससे इनके इन्फोटेक पे के जो भी अपडेट होगा नया वो तुरंत आपको वहाँ से मिल जाएगा। दोस्तों ये रहा मेरा एक छोटा सा वीडियो इन्फोटेक पे के ऊपर। आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा, पसंद आएगा तो प्लीज़ से लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। तब तक के लिए have nice day. जय हिंद, जय भारत।